सो हेलो लर्नर्स, कैसे हैं आप लोग? और I hope कि आप सब ठीक हो और जो मेरे tutorials हैं वो आपको पसंद आ रहे हैं और आप उनको प्रैक्टिस भी कर रहे हो। तो आज मैं आपके लिए और एक नई वीडियो लाया हूँ जो कि है risers के बारे में। कि risers तो देखो हम किसी भी सैम्पल पैक से भी उठा सकते हैं, मतलब डाउनलोड कहीं से भी कर सकते हैं, लेकिन जैसे हमें कोई टोन पसंद आ रही है या कोई लीड पसंद आ रही है, उसको कैसे हम riser बना सकते हैं, उस लीड या उस टोन का कैसे हम riser बना सकते हैं, आज हम वही सीखेंगे। सो शुरू करते हैं। सो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पाए हो कि मैंने कुछ पैटर्न्स बनाए हैं यहाँ पे, तो एक बार हम इसको सुनते हैं ये कैसा लग रहा है। सो ये मैंने एक बेसिक सा music बनाया है जिस पे हमारे पास पहले है एक प्री ड्रॉप और हमारा मेन ड्रॉप जो कि है यहाँ से यहाँ तक। अब आपको इस सेक्शन में एक मिनट रुको, अब आपको इस सेक्शन में लग रहा होगा कि बहुत खाली खाली सा लग रहा है, मतलब हमें वो एहसास नहीं हो पा रहा कि यहाँ पे कोई ड्रॉप भी आने वाला है। तो उस फीलिंग को क्रिएट करने के लिए हम risers यूज़ करते हैं या uplifter यूज़ करते हैं। इसका और एक भी पर्पस होता है, हमारा जो एक पार्ट ऑफ music है उससे हमें सेकंड पार्ट ऑफ music पे जो जाना है उसके लिए हमें स्मूथ transition दे देता है कि हमारा वो कट होके एकदम से नहीं आता, हमें ऐसा लगता है कि हाँ गाना चल ही रहा है। तो हम बनाना सीखते हैं। सबसे पहले हम कोई एक लीड देख लेते हैं जो अच्छी हो। हम यहाँ से एक VST pick कर लेते हैं। इसमें देखते हैं कि क्या टोन्स हैं, लीड्स में जाके देखते हैं। ये थोड़ा सही लग रहा है, मैं इसको चूज़ कर लेता हूँ। और अब हम जाते हैं अपने पियानो रोल की तरफ। एक गलती मैंने कर दी कि ये मैंने न्यू पैटर्न में नहीं बनाया, तो न्यू पैटर्न बना के मैं इसको कॉपी पेस्ट कर देता हूँ यहाँ पे।
तो अभी हमारा थर्ड पैटर्न में आ गया। सो हमारा जो बेसिक नोट है हम पहले वो चेक कर लेते हैं कि हमने किस नोट पे बनाया ये। तो ये हमारा है सी नोट पे। तो हम अपने उस वाले इंस्ट्रूमेंट में जाके सी नोट से हम अपने riser बनाना शुरू करते हैं। इसको मैं थोड़ा लंबा ही ले जाऊंगा। अब मैंने एक नोट यहाँ पे प्लेस कर दिया जो हमारा बेस नोट है पूरे म्यूज़िक का। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये दो साइंस बने हुए हैं यहाँ पे, एक है पोर्टामेंटो और एक है स्लाइड। हमारा जो ये स्लाइड वाला ऑप्शन है ये हमें हेल्प करता है हमारा riser या अपलिफ्टर्स बनाने के लिए। हम यहाँ पे सी पे अगर क्लिक करें तो ये हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक स्मूथली हमारा transition करता हुआ हमारा riser बना देगा। इसको प्ले करके देखते हैं पैटर्न मोड में जाके। तो जैसे कि आप सुन सकते हैं वो स्मूथली हर एक नोट को टच करता हुआ हमने जो लास्ट नोट दिया है उस नोट तक वो पहुंच रहा है। तो थोड़ा ये टोन मेरे को अच्छा नहीं लगा, दूसरा टोन देखते हैं। मैं एक transition के बाद आपके पास आता हूँ एक अच्छा टोन सिलेक्ट करके। सो हमें एक अच्छा टोन मिल चुका है, मैं आपको सुना देता हूँ एक बार। तो ये मेरे को अच्छा लगा है और इसको हम यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। थोड़ा इस नोट को हम बड़ा कर देते हैं। एक बार सॉन्ग के साथ सुन के देखते हैं कैसा लग रहा है। अब risers में क्या होता है, टोन तो होता ही होता है, प्लस उसमें वाइट नॉइज़ भी होता है। मोस्टली risers या अपलिफ्टर्स में वाइट नॉइज़ यूज़ होता ही होता है, तो हम वो भी यहाँ से इजीली क्रिएट कर सकते हैं। हम यहाँ जाके और एक पैटर्न बना लेते पहले, पैटर्न 4 हमारा, और उसमें हम अपने 3x oscillator को ऐड कर देते हैं। अब ये सारी चीज़ें जो आप देख रहे हैं ये हमारे होते हैं वेव्स। जैसे ये हो गया हमारा साइन वेव, स्क्वायर वेव और भी बहुत सारे हैं। तो हम यहाँ से नॉइज़ सेलेक्ट कर लेते हैं, इन तीनों में ही नॉइज़ सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये हमारा एक वाइट नॉइज़ बना देता है। हम यहाँ पे सुन के देखते हैं एक बार।
आपको सुनाई दे रहा होगा, ये एक एक्चुअल नॉइज़ की तरह ही लगता है। सो हम यहाँ पे एक नोट ड्रॉ कर लेते हैं। और वाइट नॉइज़ की और एक खासियत होती है, आप किसी भी नोट पे उसको बजा लो, उसकी टोन सेम ही की सेम रहती है। जैसे कि आपने सुना, मैंने हर एक नोट पे क्लिक किया लेकिन वाइट नॉइज़ की जो टोन है वो सेम की सेम है। तो हम किसी भी नोट पे इसे प्लेस कर लेते हैं और इसको हम लगा देते हैं यहाँ पे। अब एक बार सुन के देखते हैं कैसा लग रहा है। अभी ये जो riser है हमारा थोड़ा रॉ है, इसमें थोड़ा ऑटोमेशन करके हम इसको अच्छा बना सकते हैं। जैसे मैं अभी कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको एक मिक्सर चैनल प्रोवाइड कर देंगे इस वाइट नॉइज़ को। इसको रख देते हैं हम 4 पे और जाते हैं अपने मिक्सर की तरफ। देखिए 4 हमारा ऑलरेडी हाईलाइटेड है क्योंकि हमने जो वाइट नॉइज़ को है वो 4 को ही असाइन किया है। सो अब हम यहाँ पे अपना एक फ्रूटी फ़िल्टर खोल लेंगे जो कि यहाँ पर होता है। फ़िल्टर सेक्शन के अंदर ही आप देखेंगे फ्रूटी फ़िल्टर लिखा हुआ है। इस पर क्लिक करते ही आपका ये एक UI खुल जाएगा। इसमें हम इस वाले जो नॉब है, लो पास नॉब, हम इसको ऑटोमेट करेंगे। ऑटोमेट करना आपको आता ही है। इस पर राइट क्लिक करो और क्रिएट ऑटोमेशन क्लिक। इसको बंद कर देते हैं हम और इसको लेके चलते हैं यहाँ तक जहाँ तक हमारा वाइट नॉइज़ है। और अब हम करते हैं इसको ऑटोमेट। इसको बिल्कुल नीचे किया और यहाँ पे एक पॉइंट क्रिएट करके इसको पूरा ऊपर। अब एक बार सुन के देखते कैसा लग रहा है। इसको और थोड़ा सस्पेंस देने के लिए हम यहाँ पे स्नेयर्स भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा इनमें से स्नेयर ले लेते हैं।
सो जैसे कि आपने सुना कि अब हमारा जो म्यूज़िक है वो कितना अच्छा लग रहा है risers के ऐड होने से और थोड़े स्नेयर और थोड़े प्री ड्रॉप स्नेयर की वजह से। एक बार विदाउट इसके सुन के देखते हैं कि ये कैसा लगता है। अब इन सबको एक साथ सुन के देखते हैं कैसा लगता है। सो होप आप समझ गए होंगे risers के बारे में कि risers क्या काम करते हैं, क्या होते हैं risers और कैसे हम खुद का riser बना सकते हैं। सो होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो, और अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को Like करना, Share करना और ऐसे ही कंटेंट्स और देखने के लिए मुझे कमेंट्स में बताते रहना कि आपको कौन कौन सी वीडियो चाहिए, और मेरे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। तब तक के लिए गुड बाय, मिलता हूँ मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।